ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। अगर आप बहुत ज़्यादा परेशान हो कि आपका कोई भी काम होता ही नहीं है, कोई भी काम आपका सफल नहीं होता, जिस भी काम में आप अपना हाथ लगाते हो वो काम पूरा नहीं होता, तो ये वीडियो आपके लिए है। पूज्य गुरु जी की कथा से सुन के बहुत अच्छे से बताऊंगा। बस चंद्र भगवान को देख करके सात चावल के दाने गिरा देना, आपकी सारी इच्छाएं पूरी ज़रूर होंगी। कैसे करना है इस पूरे उपाय को बताऊँगा। उससे पहले वीडियो को लाइक कर दें। आवाज़ जो भी लोग पहली बार सुन रहे हैं चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, ठीक है। चलो सबसे पहले वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपको एक चीज़ बता दूं कि इस वीडियो को खोजने में मुझे बहुत मेहनत लगी है। ये वीडियो आपने पहले कहीं नहीं सुन रखा होगा, तो बहुत ध्यान से समझना। हमें इस उपाय को करने के लिए पूर्णिमा के दिन का इंतजार करना होगा, ठीक है। इस उपाय को पूर्णिमा के दिन करना है। कब करना होगा? जिस टाइम पे चंद्र भगवान के दर्शन हो जाए, चाहे छः बजे का टाइम हो, सात हो, आठ हो, नौ हो, दस हो, जिस भी टाइम चंद्र भगवान के दर्शन हमें पूर्णिमा के दिन हो जाए, उसी टाइम इस उपाय को करना है, ठीक। अब देखो कौन सी चीज़ की ज़रूरत होगी, आप ये भी समझते चलना। स्क्रीन पर आपको चावल के बहुत सारे दाने दिख रहे होंगे। हमें मात्र सात चावल का दाना लेना है जो कहीं से टूटा हुआ ना हो, ठीक है। सात चावल के दाने लिए, साथ ही साथ हमें लेना होगा इस तरीके से केसर। कहोगे भैया केसर कहाँ मिलेगा, आप क्या ही बता देते हो। देखो तो केसर किसी भी पूजा पाठ की शॉप पे बहुत ही आसानी से और सस्ते दाम में आपको मिल जाएंगे, ठीक। क्या करना, एक छोटी सी कटोरी लेना, इस तरीके से कटोरी लेना और इस कटोरी में सात चावल के दाने डाल लेना। और ये जो केसर दिख रहा है ना, इस केसर को भी आपको इसमें अच्छे तरीके से मिक्स करना है। और कोई भी इत्र आपके घर में पड़ा हुआ हो जो पूजन पाठ में इस्तेमाल होता है, उस इत्र को आपको इसमें डाल करके अच्छे तरीके से मिक्स कर देना है, ताकि ये केसर उसी चावल में अच्छे तरीके से मिक्स हो जाए, ठीक है। इतना कर लिया। उसके बाद आपको चाहिए होगा एक सफ़ेद फूल। कहोगे भैया सफ़ेद फूल को भी क्या उस कटोरी में डालना है? जी नहीं, सफ़ेद फूल को अलग से रखना और उस कटोरी में जो सामान है उसको अलग रखना, ठीक। आप क्या करोगे, चंद्र भगवान की रोशनी में पूर्णिमा के दिन किसी भी वक्त शाम के टाइम पे, जिस भी टाइम चंद्र भगवान के दर्शन हो जाएं, शाम के टाइम पे बेल पेड़ के नीचे जाना, चाहे वो बेल का पेड़ आपके गमले में लगा हो या फिर कहीं बड़ा हो, कोई दिक्कत नहीं है, कहीं पर भी कर सकते हैं। चंद्र भगवान को देखते देखते सबसे पहले उस कटोरी का सारा सामान बेल पेड़ की जड़ में आपको श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का स्मरण करते हुए समर्पित कर देना होगा। ये आपको चंद्र भगवान को देख करके सारे काम को करना है, नीचे नहीं देखना, चंद्र भगवान को देखते देखते सारे काम को करना है, ठीक। अब जो आपके हाथ में एक सफ़ेद फूल है, है ना, एक सफ़ेद फूल, उस सफ़ेद फूल को इसी बेल पेड़ की जड़ में आपको अपनी मनोकामना को कहते हुए, जो बहुत दिनों से अधूरी है, वो कहते हुए समर्पित कर देना चंद्र भगवान को देखते देखते। यकीन मानिए पूर्णिमा के दिन का ये जो उपाय कर लेता है व्यक्ति, उसकी मनोकामना बहुत जल्दी पूरी होती है। मुझे पूरी उम्मीद है वीडियो आपको पसंद ज़रूर आई होगी। मुझे इसको खोजने में बहुत मेहनत लगी है, तो इस मेहनत के लिए तो कम से कम एक लाइक ज़रूर कर दीजिए। वीडियो को शेयर करिएगा अपने दोस्तों के साथ, रिश्तेदारों के साथ, ताकि वो भी इसका फ़ायदा उठा सकें। और जो भी लोग आवाज़ पहली बार सुन रहे हैं, चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। ओम नमः शिवाय, जय महाकाल।